नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका रमेश सिंह पुस्तक पर आधारित भारतीय अर्थव्यवस्था के इस लेक्चर सीरीज के आज के लेक्चर में। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम रमेश सिंह के दूसरे अध्याय में आगे बढ़ रहे हैं। आज का लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक दो छोटी-छोटी बातें करना चाहता हूं। पहली बात यह है कि आप सभी अर्थशास्त्र के छात्र हैं, है ना। अब तो आप कह सकते हैं, आप पिछले, अगर आप अब तक मेरे साथ जुड़े हुए हैं और आपने पीछे के सारे लेक्चर्स देखे हैं तो आप करीब दो सप्ताह से पूरी गंभीरता के साथ अर्थशास्त्र या फिर भारतीय अर्थव्यवस्था को पढ़ने का प्रयास कर रहे हो। ठीक है, अभी हम बेसिक्स पर ही हैं, धीरे-धीरे हम जटिल चीजें भी पढ़ेंगे। तो अब अर्थशास्त्र के छात्र होने के नाते मैं आपको एक छोटी सी आर्थिक क्विज देता हूं कि आप एक बात बताइए, दुनिया में कोई भी चीज अगर मुफ्त है तो वो मुफ्त क्यों है? अगर गूगल आपकी सेवाओं को, गूगल अपनी सारी सेवाएं आपको मुफ्त में दे रहा है, है ना, गूगल आपसे पैसे नहीं ले रहा, इसका क्या लॉजिक है? इसका लॉजिक कहीं ना कहीं यह है कि गूगल एक इस प्रकार से अपने आप से अधिकांश लोगों को या सभी लोगों को जोड़ना चाहता है, क्योंकि यही गूगल की शक्ति है। गूगल इतना बड़ा कंपनी क्यों है? वो पैसे किससे लेता है? एडवर्टाइजर्स से लेता है, क्योंकि उनको पता है, एडवर्टाइजर्स को पता है कि गूगल पर ऐड देने से उनका माल, उनका उत्पाद बिकना बहुत आसान हो सकता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपको पता करना है कि आपके आसपास अच्छा केक कहां मिलता है, है ना, आपका जन्मदिन आ रहा है, आपने गूगल पे सर्च किया कि भाई how to find good cake, good cake near me, आपने सर्च किया। अब गूगल पे आप देखेंगे 30-40 पेज तक रिजल्ट आते हैं और 99% लोग जो होते हैं वो पहले पेज के रिजल्ट से ही खरीद लेते हैं। कभी आप भी गए हैं, सोच के देखिए, आप लोग गूगल सर्च तो दिन में एक दो बार करते ही होंगे किसी ना किसी चीज को। कभी आपने जाके देखा है कि 22वें पेज पे क्या लिखा हुआ है, कौन सी वो दुकानें हैं जो लिस्टिंग के 22वें पेज पे आ रही हैं? उन तक गूगल से कोई बिजनेस नहीं पहुंचता, क्योंकि डेटा यह कहता है कि शून्य दशमलव शून्य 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 एक प्रतिशत लोग 10 पेज के बाद जाते हैं, 99% से ज्यादा लोग पहले पेज से ही सारी ऑर्डरिंग करते हैं। पहले पेज में भी 98% लोग पहले 5 रिजल्ट में ही अपना काम खत्म कर लेते हैं। तो गूगल को उत्पादक इसलिए पे करते हैं कि उनका जो उत्पाद है वो सर्च लिस्ट में ऊपर आए। ठीक है, तो गूगल की शक्ति क्या है? उससे जुड़े हुए लोग। अब मैं आता हूं अपने ऊपर। StudyIQ Hindi IAS channel जो है, StudyIQ IAS का जो हिंदी चैनल है, StudyIQ IAS Hindi, ये चैनल आपको ये सारे लेक्चर सीरीज न सिर्फ मेरे बल्कि अन्य अनेकों शिक्षकों के लेक्चर सीरीज आपको मुफ्त में प्रदान कर रहा है। उसके लिए कोई आपसे फीस नहीं ली जा रही है अभी। और आप जैसा देख रहे हैं, ऐसा नहीं कि हम ऐसा कर रहे हैं कि आपको एक दो लेक्चर देके ये बोल देंगे बाकी आपको आप क्लासेस में पढ़ाएंगे, आप क्लास में आइए। जैसे बहुत सारे और संस्थान करते हैं कि पहले तीन लेक्चर फ्री, उसके बाद सारे आप क्लास में आइए। अगर मैंने ramesh singh प्रारंभ की है तो मैं ramesh singh को पूरी तरह से खत्म करूंगा, पूरी तरह से इस पुस्तक को मैं समाप्त करूंगा। तो अब लॉजिक क्या है कि यहां पर हम दरअसल आपसे क्या चाहते हैं, हम भी वही चाहते हैं जो गूगल चाहे, यानी कि हम वही चाहते हैं कि हमारे साथ अधिक से अधिक छात्र जुड़े, क्योंकि आप अगर ज्यादा से ज्यादा छात्र हमारे साथ जुड़ेंगे, ये कार्यक्रम जो है अगर वो प्रसिद्ध होंगे, वो सफल होंगे, तो ही ये कार्यक्रम सस्टेनेबल होंगे, तो ही ये कार्यक्रम जो है वो चल पाएंगे। अगर इन कार्यक्रम को, को देखकर किसी को ऐसा लगता है, कम, अ, संस्थान को ऐसा लगता है कि ये कार्यक्रम सफल नहीं हो रहे हैं, तो फिर इन कार्यक्रमों को चलाना मुश्किल होता जाएगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप सभी से आग्रह है कि आप सभी, अगर आपको ये कार्यक्रम अच्छे लग रहे हो तो, अगर आपको अच्छा ही नहीं लग रहा, आपको लग रहा है क्या बकवास पढ़ाते हैं, तो एक अलग चीज है। लेकिन अगर आपको ये कार्यक्रम अच्छा लग रहा है तो, जैसे दो कार्यक्रम मैं लेता हूं, ramesh singh की पुस्तक मैं पढ़ाता हूं और रोज शाम को चार बजे मैं जो संपादकीय आते हैं हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के, इन दो अखबारों के संपादकियों को पूरी तरह से हिंदी में आपके साथ चर्चा करता हूं लाइव। तो अगर ये दो कार्यक्रम हैं या फिर StudyIQ IAS Hindi channel के जो भी कार्यक्रम हैं, अगर आपको लगता है कि यार ये कार्यक्रम अच्छे हैं, तो आप सभी अपने कम से कम किसी एक दोस्त को ये रेकमेंड कीजिए, कम से कम किसी एक दोस्त से आग्रह कीजिए कि वो इनको देखना शुरू करें। इस तरह से ही कम्युनिटी बढ़ती है, इस तरह से ही हमारे साथ ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ेंगे। ये, ये एक तरह का रिक्वेस्ट है, एक फेवर है जो मैं आप सभी से मांग रहा हूं एक शिक्षक होने के नाते कि आप सभी हमको प्रदान करें। ठीक है। दूसरी चीज ये है, कई दिन हो गए हैं, मैंने आपको शुरुआत में ही कहा था कि इन लेक्चर सीरीज के साथ आप लोगों को कोई एक, कोई सा भी एक अखबार लीजिए, लेकिन उसके आर्थिक समाचारों को आप दस मिनट पंद्रह मिनट बस पढ़ना शुरू करें। किसी भी एक अखबार के आर्थिक समाचार आप पंद्रह मिनट पढ़ने शुरू करें बस। समझ में अभी ना आए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, आप बस पढ़ लीजिए, कोई बात नहीं। कुछ समझ में नहीं आया कोई फर्क नहीं पड़ता, कुछ नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है, कोई रटने की आवश्यकता नहीं है आपको उसमें। लेकिन आपको अगर समझ, अगर समझ में आ रहा है अच्छे से तो आप नोट्स बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है अगर आप पहले अर्थशास्त्र पढ़ चुके हैं। लेकिन अगर आप बिगिनर हैं, आपको समझ ही नहीं आ रहा कि भाई ये चल क्या रहा है, ये क्या लिखा हुआ है, कोई बात नहीं, कोई से भी एक अखबार के, आप टाइम्स ऑफ इंडिया, दैनिक भास्कर जो आप पढ़ते हैं, उसके आप आर्थिक समाचार जो उसका बाजार अर्थव्यवस्था का जो पन्ना होता है उसको 15 मिनट के लिए आप रोज पढ़ें। ठीक है, मैं कई बार कह चुका हूं पहले भी शुरुआती लेक्चर्स में, आज एक बार रिमाइंड करा रहा हूं कि ये आपको जरूर करना है। एक बार कमेंट सेक्शन में आप मुझे लिखकर बताइए कि आप ये कर रहे हैं या नहीं कर रहे। देखिए, अगर आप आ, क्या होता है कि अगर आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं बीमारी को लेकर और डॉक्टर आपको इलाज बताता है, उस इलाज को आप आधा अधूरा फॉलो करेंगे तो यार ठीक नहीं हो गया, है ना। इस बात को समझिए कि आपके ठीक होने की जो दर है वो उस तरह की नहीं होगी जैसी होनी चाहिए। और आप ये समझिए कि आप अगर थोड़ा आलस कर रहे हैं कि यार ये सब क्या है, कौन करेगा, क्यों मेहनत करनी है, तो याद रखिए ये एक प्रतिस्पर्धी परीक्षा है, ये एक कॉम्पिटिटिव exam है। आप नहीं कर रहे हो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पड़ोस वाला नहीं कर रहा होगा, है ना। तो अगर वो कर रहा है और आप नहीं कर रहे हो तो आप उससे पहले दिन से ही पिछड़ते जा रहे हो। तो ऐसी रेस रेस को इस तरह से क्यों शुरू करना है जहां पे आप पहले दिन से ही फर्स्ट नहीं आने वाले, इस तरह से क्यों शुरू करना है? कम से कम शुरू तो ऐसे करो कि हां मैं जीतूंगा इसको। अभी तो शुरुआत की है, शुरुआत तो ऐसे करो कि जैसे इरादा जीतने का है और कोई इरादा नहीं है। तो इस स्टेप को भी प्लीज आप फॉलो कीजिए, ये लाइफ चेंजिंग होता है। मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं। मुझे भी जब जब तक मैं कॉलेज में था economics में कुछ समझ में नहीं आता था, लेकिन ये एक काम किया मैंने और इससे, और उस समय तो ऐसी ऑनलाइन कोचिंग भी नहीं होती थी, मुझे कोई ऐसे आके Ramesh Singh के कॉन्सेप्ट नहीं समझा रहा था, लेकिन ये कर कर के कर कर के महीने भर के अंदर मेरे को economics ठीक ठाक समझ में आनी शुरू हो गई। फिर जब आगे जाके मैंने कोचिंग की तो मैंने पाया कि अधिकांश छात्रों से बेहतर आता है मुझे। अधिकांश छात्र जो हैं उनको मेरे से कम अर्थशास्त्र की समझ थी, और मेरी अर्थशास्त्र की कोचिंग सिर्फ ये थी कि मैं रोज पंद्रह मिनट अखबार पढ़ता था, अर्थव्यवस्था का पन्ना पढ़ता था, समझ में भले ही कुछ ना आए। तो ये आप भी कर सकते हैं, आपको करना चाहिए। ठीक है, चलिए ये हुई ज्ञान की बातें। अब चलते हैं आज के लेक्चर पे। तो अब तक हमने क्या सीखा है? अब तक हमने सीखा है मानव विकास सूचकांक के बारे में, और हमने देखा है कि उसका विकास कैसे हुआ, उसके चरण क्या-क्या हैं, उसकी गणना कैसे होती है, उसकी रैंकिंग हाल ही की हमने देखी। आप में से जो लोग परीक्षा थोड़ा बाद में देने वाले हैं, कुछ कुछ एक आध दो साल बाद देने वाले हैं, मानव विकास सूचकांक की रैंकिंग अगले साल फिर आ जाएगी। तो जब आएगी तो आपको उसको एक बार देखना पड़ेगा। बहुत सारे अखबारों में आता है, तो आपको कोई चिंता की बात नहीं है। रैंकिंग से हमको यह अंदाजा मिलता है कि देश जो है वो किस प्रकार से आगे बढ़ रहे हैं, कौन-कौन से देश कहां-कहां पर स्थापित हैं। तो ये करंट अफेयर्स है, आपको हम भी बढ़ाएंगे, वरना आप अखबारों में भी, सारे अखबारों में आता है, सारे न्यूज में उन दिनों वो चलता है। ठीक है, तो हमने कल के लेक्चर को खत्म करते करते एक ये भी चर्चा करनी शुरू कर दी थी कि मानव विकास सूचकांक जो है वो एक तरह से थोड़ा सा बायस्ड है, एक तरह से वो थोड़ा सा कम से कम पूर्ण तो नहीं है, है ना। ये हमने चर्चा शुरू कर दी थी कि ऐसे अनेकों चरण हैं, ऐसी अनेकों चीजें हैं जिनमें हम ये कह सकते हैं कि मानव विकास सूचकांक जो है वो कुछ ना कुछ चीजें छोड़ देता है, और वो दरअसल मानव विकास के एक जिसको हम कहते हैं पश्चिमी एस्पेक्ट, एक वेस्टर्न सोचने का तरीका, कि पश्चिम ने एक विकास को जिस तरह से परिभाषित किया है कि व्यक्ति को स्वस्थ होना चाहिए, शिक्षित होना चाहिए और पैसे वाला होना चाहिए, इस तरह से ही मानव विकास को वो परिभाषित करता है। उसके अलावा भी अनेकों चीज हो सकती है। तो ये जो सोच है कि उसके अलावा अनेकों चीज हो सकती है, इस पर आज हम गहराई से चर्चा करेंगे, आज भी करेंगे और शायद कल भी करेंगे। दो लेक्चर्स इसमें हम देंगे जिसपे हम, क्योंकि Ramesh Singh ने कुछ बहुत विस्तार से इस चीज की चर्चा की है, तो और मैं सोच रहा हूं कि अगर विस्तार से की है तो मैं संक्षेप में क्यों निपटाऊं, मैं भी विस्तार से ही इसकी चर्चा करूंगा। तो दो लेक्चर हम मेरे ख्याल से इसमें देंगे, ठीक है, ये आप समझिए। तो कल का मैंने आपको प्रश्न क्या दिया था, मानव विकास सूचकांक आर्थिक विकास की आधुनिक अवधारणा को मापने में विफल रहा है। आर्थिक विकास की आधुनिक अवधारणा को मापने में विफल रहा है। अब आर्थिक विकास की आधुनिक अवधारणा क्या है? आर्थिक विकास की आधुनिक अवधारणा यह है, क्या है भाई आर्थिक विकास की आधुनिक अवधारणा? सबसे पहले तो यह है कि अब हम इस बात को समझते हैं कि आर्थिक विकास और सामाजिक विकास और मानसिक विकास, ठीक है, और सांस्कृतिक विकास, ये सब एक साथ चलते हैं। अब हमको यह चीज पता है, अब हम इस, इस बात को तो कह सकते हैं ना कि सामान्यतया ऐसा बहुत ही मुश्किल है, या फिर ऐसी चीजें जो होती है वो सस्टेनेबल नहीं होती, वो टिकती नहीं है, जहां पर केवल आर्थिक विकास हो रहा हो, जहां पर मानसिक विकास ना हो रहा हो, जहां पर सामाजिक विकास ना हो रहा हो और जहां पर सांस्कृतिक विकास ना हो रहा हो। है कि नहीं? इस बात को हम जानते हैं। मानसिक विकास मतलब जहां पर लोगों की सोचने की क्षमता का विस्तारण ना हो रहा हो, यह बहुत आवश्यक है, ठीक है। तो अब जैसे आर्थिक विकास के आधुनिक, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। आर्थिक विकास की आधुनिक अवधारणा में एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है इनोवेशन। इनोवेशन समझते हो आप? नई चीजें करना, नए आविष्कार करना, नवाचार जिसे हम कहते हैं। तो कोई देश कितना इनोवेशन करेगा, कितने प्रकार का नवाचार करेगा, ये अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि नहीं। ये इनोवेशन सामाजिक भी हो सकते हैं, ये सांस्कृतिक भी हो सकते हैं, ये शैक्षणिक भी हो सकते हैं, ये वैज्ञानिक भी हो सकते हैं, कैसे भी हो सकते हैं, लेकिन इनोवेशन जरूरी है। और अगर आपका देश इनोवेशन नहीं कर रहा तो वो आधुनिक विकास की पुरानी अवधारणा से तो विकसित हो सकता है, नई से विकसित नहीं है।
मतलब जैसे आप ऐसा समझ लीजिए कि एक बहुत अमीर दुकानदार है, है ना, वो एक ज्वेलरी की दुकान चलाता है। वे बहुत ज्वेलरी वाले यार पैसे वाले होते हैं, आप में से कुछ लोग होंगे ज्वेलरी दुकानों में वाले बच्चे, तो आपको पता है कि जनरली अमीर लोग होते हैं वो, लेकिन वो धंधा अब भी वही है जैसा सौ साल पहले था। एक दुकान है, मे भी दुकान में अब एसी लग गया है, कांच वांच के दरवाजे लग गए हैं, दुकान थोड़ी सुंदर हो गई है, लेकिन बिजनेस अब भी वही है कि सोना आता है, सोने की ज्वेलरी बनी बनाई खरीदते हैं, उस पर एक मार्जिन होता है, उस पर आप बेचते हैं। तो ये एक आधुनिक अवधारणा तो नहीं है। पैसा हो सकता है, आर्थिक विकास हो सकता है हुआ हो, लेकिन ये आर्थिक विकास की आधुनिक अवधारणा नहीं है, ये आर्थिक विकास की पुरानी अवधारणा है। नई अवधारणा क्या है कि आप कुछ इनोवेट करो। जैसे उस, अक्सर आपने देखा होगा ना कि भाई एक ज्वेलर का बेटा आता है कहीं बाहर से पढ़ के, विदेश से पढ़ के, वो कहता है नहीं नहीं हम थोड़ी चीजें चेंज करेंगे, अलग तरह से बिजनेस करेंगे। वो इस सोने की ज्वेलरी को एक्सपोर्ट करना शुरू कर देता है। या फिर ये कहता है भारी भारी ज्वेलरी नहीं बनाते, आजकल छोटे बच्चों के लिए भी ज्वेलरी बनती है, तो छोटे बच्चों के लिए एकदम छोटे छोटे बहुत हल्की हल्की ज्वेलरी बनाते हैं। तो उससे क्या होता है, अलग तरह का बाजार वो कैप्चर करने लगता है। ये क्या हुआ, नवाचार हुआ। मैं आपको बहुत बेसिक एग्जांपल दे रहा हूं, है ना, और इस नवाचार से आर्थिक विकास और बढ़ेगा। तो ये नवाचार जो है, ये इनोवेशन जो है, ये आपकी आर्थिक सोच में किस हद तक मिला हुआ है, ये बहुत आवश्यक है, ठीक है। इसके अलावा जैसे एक हो गया प्रोफेशनल ट्रेनिंग, आपकी कार्य कुशलता की ट्रेनिंग, आपकी कार्य क्षमता। आजकल है ना कितने सारी चीजें हमको पता है, इतनी सारी नौकरियां उपस्थित हैं। आप देखिए आजकल दोनों तरह की समस्याएं हैं। बेरोजगारी है देश में, हम सबको पता है, और कहते हैं कि पिछले 45 साल की सबसे ज्यादा बेरोजगारी है। लेकिन साथ के साथ अगर आप किसी भी कंपनी में चले जाइए, अगर आपके दोस्त किसी भी कंपनी में मैनेजेरियल पोजीशन पे हों, तो सबके सब ये कहते हैं कि यार बहुत सारी पोजीशन खाली हैं, ढंग के लोग ही नहीं मिलते। मतलब मैं अपने पिछले संस्थान में जहां पर मैं बहुत इंटरव्यू लिया करता था, मैं रोजाना कम से कम चार लोगों का इंटरव्यू करता था, और उन चार, यानी कि मैं महीने में सौ से ज्यादा लोगों का इंटरव्यू किया करता था। उसके बाद जाके शायद मैं एक या दो लोगों को रख पाता था, बाकी लोगों को मैं नहीं रख पाता था। तो एक गैप है जो मैं चाहता हूं, जो एक जिस तरह की दक्षता हमको चाहिए और जिस तरह की दक्षता लोगों में है उसमें गैप है। तो ये दक्षता की ट्रेनिंग, ये कार्य क्षमता की ट्रेनिंग जो है, इसकी जो, इसका जो एक प्रशिक्षण है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। आधुनिक अर्थ, आधुनिक अवधारणा अर्थव्यवस्था की ये बहुत मैटर करती है। तो अब जैसे क्या होता है, आर्थिक विकास की आपकी जो पुरानी मानव विकास सूचकांक क्या नापता है, आपने शिक्षा कितनी पाई, शिक्षा में भी क्या नापता है, आपने स्कूल में कितने साल गुजारे। अब इस स्कूल में आपने क्या पढ़ा, ये स्कूल किस तरह का है, यानी कि मतलब ये केवल मात्रात्मक चीजें नाप रहा है कि नहीं नाप रहा, समझ रहे हैं कि नहीं आप इस बात को, केवल मात्रात्मक चीज नाप रहा है कि आप साढ़े छह साल स्कूल गए या आप ग्यारह साल स्कूल गए, स्कूल में टीचर था कि नहीं था, वो टीचर पढ़ा लिखा था कि नहीं था, उस टीचर ने आपको विषय ढंग से पढ़ाए कि नहीं पढ़ाए, उन विषयों में इनोवेशन आपको समझ में आया कि नहीं आया, क्या आप किसी काम को करने के लायक बने हो, क्या आप इस तरह से ट्रेंड हो कि आप कहीं एम्प्लॉय हो पाओ, आपको कहीं नौकरी मिल पाए।
ये सारी चीजें मानव विकास सूचकांक जो है नापने में विफल रहता है। तो मानव विकास सूचकांक ने अपनी यात्रा शुरू की थी किस तरह से कि हम मात्रात्मक नहीं गुणात्मक चीजें नापेंगे, लेकिन उन गुणात्मक चीजों में भी मानव विकास सूचकांक सिर्फ मात्रात्मक चीजें ही नाप पाता है, वो भी कुछ मात्र कुछ चीजों की, जिसके कारण वो आर्थिक जो आधुनिक अवधारणा है उसको मापने में विफल रहता है। ठीक है, सिंपल है, कोई समस्या नहीं, यहां तक आसान है, आप इसका उत्तर लिख सकते हैं। तो यह हुआ हमारा कल का उत्तर। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आके एक बार हम करेंगे विकास का आत्मविश्लेषण। ये Ramesh Singh की ही हेडिंग है और Ramesh Singh अब यहां पर आते हैं कि भाई विकास जो है हमारा, दुनिया में हमको जो विकास देखने को मिला है उस पर एक हमको इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए। इंट्रोस्पेक्शन मतलब क्या? खुद के अंदर झांक कर अपनी खामियों को ढूंढना, इसको हम कहते हैं इंट्रोस्पेक्शन, यानी कि आत्मविश्लेषण। देखिए, कोई भी समाज, कोई भी कोई भी विज्ञान, कोई भी विषय विकसित तब होता है जब वो खुद अपने तौर तरीकों का आत्मविश्लेषण करता है। हम सब खुश हो सकते थे ना कि हाँ ठीक है, आर्थिक विकास हम नाप ही रहे हैं, क्या जरूरत है कुछ और करने की, सब ठीक है। लेकिन जब तक आप प्रॉब्लमेटाइज नहीं करोगे, प्रॉब्लमेटाइज मतलब खुद से अपने किए गए काम में समस्याएं नहीं ढूंढोगे, तब तक आप ग्रो नहीं करोगे, आप तरक्की नहीं करोगे। वो आपकी प्रिपरेशन पे भी लागू होता है। आपको ऐसा लग सकता है ना, पढ़ तो ली यार सारी एनसीईआरटी, हो गई तैयारी, बात खत्म, लेकिन आप प्रॉब्लम ढूंढिए कि यार क्वेश्चन तो हो नहीं रहे अभी भी मेरे से, या फिर ये वाला कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, इस कॉन्सेप्ट में क्या प्रॉब्लम है। तो जब तक आप आत्मविश्लेषण नहीं करोगे आप आगे नहीं बढ़ोगे। वही चीज यहां पर है, विकास की जो हमारी सोच है, जो हमारा एक जिस तरह से हमने विकास को अब तक लिया है, उसका एक आत्मविश्लेषण करें तो आर्थिक विकास को लेकर भ्रम की स्थिति तो है, ये तो हम अब तक एस्टैब्लिश कर चुके हैं ना, ये तो आप मानोगे कि आर्थिक विकास जो है इसको आप कैसे देखते हो, कैसे नापते हो, आपके लिए आर्थिक विकास का तात्पर्य क्या है, इस बात को लेकर एक भ्रम की स्थिति पूरी तरह से है। जैसे कि वो कहते हैं एचडीआई में जो पहले 20 देश पूरे तरह से विकसित होने चाहिए। दुनिया में कितने देश हैं यार, मतलब 180 अस्सी देश हैं, मान लीजिए उदाहरण के लिए कि 150 देश भी एचडीआई में भागीदारी करते हैं, उनका डेटा हमको मिलता है। तो जो पहले 20 हैं वो तो हम ये मान सकते हैं ना कि ये आदर्श देश हैं, इनके जैसा ही हमको बनना है, है कि नहीं है? जैसे क्लास में जो बच्चा टॉप करता है, टीचर कहता है नहीं बाकी बच्चों को इसके जैसे बनो देखो, तो ऐसी वही बात है ना कि अगर 150 देश हैं तो हम मान सकते हैं कि पहले 15-20 देश जो हैं ये तो यार एकदम सॉर्टेड होंगे कि नहीं होंगे लाइफ में, इनका तो सब एकदम सही होगा, सबको इनके जैसा ही मॉडल बनना चाहिए, बिल्कुल इनके जैसा ही काम करना चाहिए सबको। लेकिन जब आप उन 20 देशों को भी देखोगे, ऊपर के जो 10-20 देश हैं आप उनको भी देखोगे, तो आपने देखा कि भले ही वो जो मानव विकास सूचकांक के जो तीन चीजें हैं, क्या-क्या हमारी तीन चीजें थी, शिक्षा, स्वास्थ्य और पैसा, शिक्षा, स्वास्थ्य और जीवन स्तर बेसिकली।
जीवन स्तर को यहां पे सीधे सीधे सिर्फ पैसे से नापा गया है। जीवन स्तर मतलब पैसा और कुछ नहीं। इन तीन चीजों में तो इन्होंने अच्छा किया है, इसलिए ये सूचकांक के टॉप पे आ गए हैं, बीस में आ गए हैं। लेकिन यहां पर आपको दुनिया भर की समस्याएं नजर आएंगी। अपराध पूरी तरह से भर के है, भ्रष्टाचार पूरी तरह से इन देशों में, बहुत सारे देशों में पाया जाता है, लूटपाट की घटनाएं होती हैं, ड्रग्स बहुत कॉमन है, नैतिक पतन बहुत कॉमन है। आप पाएंगे कि वहां पर लूट मार, बलात्कार, हत्या, स्कूलों के अंदर गोलियां चल जाना, बच्चों का और पूरे समाज का एक ड्रग्स में लिप्त होना, वेश्यावृत्ति, इस प्रकार की, मतलब जिस तरह की आप समस्याएं आप सोचते हो कि यार विकास के बाद ये समस्याएं तो खत्म हो जाएंगी ना, भ्रष्टाचार, राजनीतिक स्वतंत्रता बार बार कहीं ना कहीं उस, उसमें समझौता हो जाता है, राजनीतिक भ्रष्टाचार, इस तरह की चीजें आपको इन देशों में भी देखने को मिलती हैं। तो सोचने वाली बात क्या है कि हमारा जो विकास की अवधारणा है वो निश्चित तौर से पूर्ण नहीं है, वो निश्चित तौर पे सही नहीं है। और ये हम स्पष्ट तौर पे कह सकते हैं कि आपको लगा था कि यार टॉप ट्वेंटी में जो देश होंगे वहां तो क्या मजा होगा ना, क्या शानदार जीवन होगा, ऐसे पूरी मानसिक शांति होगी, भर के खुशहाली होगी, एकदम पूरी तरह से आप उन देशों को खुशहाल देश कह सकते हो। लेकिन यह स्पष्ट हो रहा है कि ये देश भी खुशहाली से दूर हैं, मानसिक शांति भी नहीं है और खुशहाली भी नहीं है, यह भी स्पष्ट है। तो अगर टॉप 10, टॉप 20 देशों में भी ये सब चीजें नहीं हैं तो हम आर्थिक विकास को जिस तरह से लेते हैं, क्योंकि याद कीजिए पहला पॉइंट मैंने आपको इस चैप्टर में क्या पढ़ाया था कि वृद्धि होती है बस मात्रात्मक, विकास तो गुणात्मक था ना यार, विकास की तो क्वालिटी ये थी कि वो गुणात्मक था। तो अब आप ये कह रहे हो कि ये 20 सबसे विकसित देश है, लेकिन वहां पर भी लोगों को मानसिक शांति और खुशहाली नहीं है, यानी कि आपकी विकास की परिभाषा ही गलत हो गई कि नहीं हो गई? समझ रहे हैं कि नहीं आप इस बात को? आपकी विकास की परिभाषा जो है वो निश्चित तौर पे गलत है, वो निश्चित तौर पर सही नहीं है, वो निश्चित तौर पर पूर्ण नहीं है। विकास के सारे जो क्षेत्र हैं उनको वो कवर नहीं करती, उन, उनको वो अपने में समावेशित नहीं करती। ये बात एकदम स्पष्ट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जैसे विकास की परिभाषा की कुछ अवधारणाएं यहां पर ramesh singh देते हैं, तो ये ramesh singh पुस्तक अगर आपके पास है तो उसके फुट नोट्स में दिया गया है, चैप्टर में नहीं लिखा, लेकिन कई बार फुट नोट्स जानने बहुत जरूरी होते हैं, क्योंकि इससे क्या होता है कि आपके जो जिस तरह से आप आर्ग्यू करते हो किसी आंसर को, UPSC में आपको आंसर दरअसल थोड़ा सा आर्ग्यू करना पड़ता है। आर्ग्यू करना समझते हो कि वो आपसे एक ओपिनियन देगा और आपसे कहेगा इसकी व्याख्या कीजिए, विश्लेषण कीजिए, तो आपको उसके पक्ष या विपक्ष में तर्क देने होंगे। आपसे फैक्ट नहीं पूछे जाएंगे, आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि बताइए भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, ये आपसे UPSC में नहीं पूछा जाएगा। आपसे पूछा जाएगा कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया सही है या नहीं है आपके हिसाब से।
तो आपको तर्क देना है कि सही क्यों नहीं है या फिर सही है तो क्यों है, ठीक है। ऐसे ही अर्थशास्त्र में भी आपको जो प्रश्न आएंगे वो तार्किक आएंगे कि भारत का जो जीडीपी का विकास दर है वो ऑप्टिमम जितनी हो सकती है उससे कम है या उससे ज्यादा है, आपको क्या लगता है? तो अब आपको यहां पे तर्क देने होंगे, ठीक है। तो इन तर्कों में कई बार ये अगर आपको कॉन्सेप्ट बताऊं तो काम आते हैं। तो जैसे 1950 के दशक तक अगर हम एक टाइमलाइन बना के देखें तो 1950 के दशक तक पूरी दुनिया ये मानती थी, हम मैं 50 के दशक में चला गया, करीब 70-75 साल पीछे चला गया, तो तब तक पूरी दुनिया बस ये कहती थी कि यार बाकी सब तो पता नहीं है, 5 से 7% अगर आपकी आर्थिक वृद्धि दर है, जो आपकी ग्रोथ रेट है, वो अगर 5% से 7% के बीच में है तो आपका विकास बढ़िया हो रहा है, फिर कोई दिक्कत नहीं। पूरी दुनिया इस बात को लेके चलती थी कि यार बाकी सब बेकार की बातें हैं, 5% से 7% तक आप आर्थिक वृद्धि दर बना के चलो बस, है ना। जैसे क्या होता है कि क्योंकि उस समय दुनिया में इस प्रकार की और किसी सोच का विकास नहीं हुआ था, या फिर ये एकदम प्राथमिक चीज थी कि जैसे मतलब पहले ये नहीं कहते थे पढ़ो पढ़ो और कुछ मत करो, फिर धीरे धीरे पढ़ाई को लेकर भी, एकेडमिक्स को लेकर भी अलग सोच विकसित हुई और समझ में आया कि केवल पढ़ना काफी नहीं होता, पढ़ने के बीच में ब्रेक भी चाहिए, मनोरंजन भी चाहिए, तो ये सारी चीजें भी आपको करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो एक अर्थशास्त्री थे लेविस या लुइस, आप जो भी बुलाना चाहें, उन्होंने 1963 में क्या किया, उन्होंने क्या, उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया जो कि अपने आप में बड़ा अलग कॉन्सेप्ट था उस समय के हिसाब से। उन्होंने कहा मानवीय स्वतंत्रता ही विकास का आधार है। इस बात को समझिए, यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि मानव को स्वतंत्रता जब तक नहीं मिलेगी तब तक वो विकसित नहीं हो सकता। आप भले ही ग्रोथ रेट आपकी 5% हो, 7% हो या 17% हो, उससे फर्क ही नहीं पड़ता जब तक आप मानवीय स्वतंत्रता प्रदान नहीं करोगे। अब देखिए सारी चीजें लगभग इसी लाइन पे जाएगी, तो पहले मैं एक बार आपको यह बता देता हूं, फिर आगे इस पर थोड़ा सा डिस्कस भी करेंगे। क्योंकि है क्या, आर्थिक विकास से चयन के अवसर बढ़ते हैं। चयन के अवसर बढ़ते हैं कि नहीं बढ़ते? देखिए जीवन में चयन के अवसर जो है वो आप कितने विकसित हैं इसका दरअसल असली परिचायक वही है और कोई परिचायक नहीं है। जीवन में आप, जैसे आपके जीवन में शिक्षा का भी क्या रोल है, चलिए एक थोड़ा सा टॉपिक से हटके एक मिनट डिस्कस कर लेते हैं। आप जीवन में शिक्षा क्यों प्राप्त करते हो, क्या रीजन है आपके शिक्षा प्राप्त? अगर आप में, आप एक शिक्षित व्यक्ति हो, आप में और एक अशिक्षित व्यक्ति में क्या फर्क है? आप में से ज्यादातर लोग हो गए यार नौकरी मिलनी है, नौकरी चाहिए इसलिए करते हैं, लेकिन नौकरी तो आपको अशिक्षित होने पर, पर भी मिल सकती है। अशिक्षित होने पे आपको पता है कि आपको अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी।
अशिक्षित होने पर भी नौकरी तो मिल ही सकती है ना, या कम पढ़ा लिखा होने पर भी नौकरी मिल सकती है। आप में से कई लोग ग्रेजुएट होने के बाद और पढ़ते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं या और कुछ पढ़ते हैं। तो जितना आप और अपने आप में अपनी शिक्षा में निवेश करते हो, उससे क्या होता है, आपके जीवन में चयन की संभावनाएं बढ़ती जाती हैं कि ऐसा आप चाहते हो कि मेरे पास लाइफ में दस चॉइसेस होनी चाहिए और मैं अपने लिए जो सर्वश्रेष्ठ चॉइस है उसको चुन पाऊं। यह तब आता है जब आप ज्यादा पढ़ाई करते हो, है ना। अब मान लीजिए आपने ये पढ़ाई कर ली जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आपका UPSC में सिलेक्शन हो गया, हो सकता है आप ना जाओ, वैसे ऐसा कभी होता नहीं है, लेकिन चलिए मान लीजिए आपका UPSC में भी हो गया और जिस भी राज्य का आप परीक्षा दे रहे हैं उसमें भी हो गया और बैंक पीओ में भी हो गया और दुनिया भर के जो और एग्जाम्स होते हैं उनमें भी दो तीन में हो गया। तो अब आप आपके हिसाब से जो आपके लिए सर्वश्रेष्ठ नौकरी है वो चुनोगे या नहीं चुनोगे? तो चयन का अवसर आपको मिला, आपको ये चयन का अवसर चाहिए था। तो जीवन में हम सभी जो काम करते हैं वो चयन के लिए करते हैं कि हम चयन करने की स्वतंत्रता चाहते हैं। एक आप युवा लोग हैं, आपको एग्जांपल देता हूं कि आजकल ये डेटिंग वेबसाइट और डेटिंग ऐप्स इतनी क्यों चली हैं, टिंडर, बम्बल वगैरह, कि आप चाहते हो कि यार मैं जीवन में किस व्यक्ति के साथ रहूं, किस व्यक्ति के साथ मेरे प्रेम संबंध हो, वो भले ही, तो अब वो केवल एक मेरे पास चॉइस ना हो, इकोनॉमी सारी वही है ना, समझते हैं ना आप इस बात को कि आप चाहते हैं कि मेरे पास दस लोगों की चॉइस हो, दस लड़कों या दस लड़कियों की चॉइस हो, जिनमें से मैं अपने लिए जो सर्वश्रेष्ठ पार्टनर है उसको चुन पाऊं, है ना। आप ये चाहते हैं, आप, आप ये नहीं चाहते कि मैं किसी एक व्यक्ति से मिलूं और फिर उसके साथ ही शादी कर लूं, ऐसा आप नहीं चाहते। आप चाहते हैं कि चॉइस हो। तो टिंडर हो गया या बम्बल हो गया, जो कि आज बहुत बड़े बिजनेस बन गए हैं, ये सब यही कर रहे हैं ना कि आपको अनेकों चॉइसें प्रदान कर रहे हैं, आपको अनेकों विकल्प प्रदान कर रहे हैं, ठीक है। तो एक जो चयन का जो, चयन के अवसर जो हैं ये मानवीय स्वतंत्रता से बढ़ते हैं। तो मानवीय स्वतंत्रता ही विकास है, ये कहा था लुईस ने कि मानवीय स्वतंत्रता ही दरअसल विकास है। आपके पास पैसे, क्योंकि आप आर्थिक विकास से भी यही करते हो, आप पैसे भी इसलिए कमाना चाहते हो कि आपके पास ज्यादा चॉइसेस हों जीवन में। तो इसी तरह से आप शिक्षा भी इसीलिए पाना चाहते हो। तो दरअसल आप किसी भी तरह से अगर मानवीय स्वतंत्रता को अनलॉक करते जाओ तो आपका आर्थिक विकास स्वतः होता चला जाएगा, ठीक है। सीर्स ने क्या कहा? सीर्स ने कहा कि रोजगार और समानता में वृद्धि। इन्होंने दो चीजें बताई कि यार एक तो रोजगार दो आप सबको और दूसरा समानता में वृद्धि करो, आपके समाज में जो समता है, जो समानता है, उसको आप बढ़ाओ। तो समानता से मतलब क्या है? समानता से मतलब यह नहीं है कि सबके पास पैसे बराबर हों, केवल यह मतलब नहीं है। यह मतलब भी है कि सबके, कि एक तो आर्थिक तौर पे बहुत ज्यादा भेदभाव ना हो, ऐसा ना हो कि एक व्यक्ति वो बिल्कुल ही दूसरे व्यक्ति से लाख गुना पैसे कमा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा आर्थिक वितरण भी जो है वो ठीक ठाक होना चाहिए। और आर्थिक वितरण ठीक करने का याद रखिए, आप बहुत लोग आजकल इस बात से बहुत नाराज होते हैं कि आर्थिक वितरण ठीक कैसे होगा भाई, मुकेश अंबानी बराबर पैसे कैसे कमा लेगा किसी आदमी के। अभी कुछ दिनों पहले किसी ने कमेंट में लिखा था कि सर अब अंबानी नहीं अदानी बोला कीजिए, अदानी अब ज्यादा अमीर हो गए हैं। लेकिन हाँ ठीक है, जो भी मतलब आप जो भी नाम लेना चाहें आप, टाटा हो गए या अंबानी हो गए या अदानी हो गए, ये एक सामान्य व्यक्ति के बराबर पैसे कैसे कमाएं। तो आर्थिक समता का मतलब कभी भी ये नहीं होता कि जो व्यक्ति शीर्ष पे है उसकी आय कम कर दी जाए, ये मतलब नहीं होता। उसका सामान्यतः मतलब यह होता है कि जो व्यक्ति एकदम बॉटम पे है, जो एकदम नीचे है, उसको आप थोड़ा सा ऊपर लेके जाओ ना। अदानी को आप कमाने दीजिए जो वो कमा रहा है, ठीक है, अदानी अदानी को कमाने दीजिए। अदानी की इनकम हम कम करने को नहीं कह रहे, क्योंकि उससे हमको पता है कि नीचे के क्षेत्र पे जो रोजगार बन रहे हैं वो नहीं बनेंगे। लेकिन ये जो नीचे, सबसे नीचे जो आदमी है, आप उसकी आमदनी क्यों नहीं बढ़ा रहे? जो आपके घर पे सामान डिलीवर करता है, शायद वो शायद अगर हम कह सकते हैं कि ऑर्गेनाइज्ड इकोनॉमी में सबसे सबसे नीचे के पायदान पे वो खड़ा हुआ है, तो उसकी आप उसके लिए चीजें बेहतर कीजिए, तो आर्थिक समानता इस तरह से बढ़ सकती है। तो एक तो आप रोजगार बढ़ाइए और दूसरा आर्थिक समानता बढ़ाइए, ये बात सीर्स कहते हैं, ठीक है। अब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने 1970 के दशक में क्या कहा कि भाई ये उन्होंने कुछ इंडिकेटर दिए कि मूल आवश्यकताओं की पूर्ति होनी चाहिए, बेसिक है भाई, रोटी कपड़ा मकान होना चाहिए। मूल आवश्यकताएं, मूल आवश्यकताएं क्या है? यही है ना, रोटी कपड़ा मकान शिक्षा स्वास्थ्य। कि व्यक्ति, जो मैंने आपको एकदम पहले बताया था, याद है पचास हजार रुपए वाला एग्जाम्पल, कि जब तक आप पचास हजार रुपए नहीं कमाते तब तक तो यार आप खुशहाल नहीं हो सकते ना। अगर आपके परिवार की जरूरत पचास हजार रुपए है, अगर आपकी जरूरत पच्चीस हजार रुपए है तो पच्चीस हजार रुपए, जो भी एक संख्या है, जब तक बेसिकली आपकी मूल आवश्यकताएं पूरी नहीं होती तब तक तो खुशहाली आपके लिए संभव ही नहीं है। जब पूरी हो जाएंगी तभी आप खुशहाल हो पाओगे। इसके अलावा गरीबी को घटाना पड़ेगा। गरीबी को घटाना फिर से यही बात हो गई कि जो व्यक्ति बॉटम पे है इसको थोड़ा ही ऊपर लेके जाओ, लेकिन इसको ऊपर लेके जाओ। और बात आज बाकी चीजें वही सीर्स वाली थी कि रोजगार और समानता में वृद्धि, ये आपको ये अचीव करना पड़ेगा तो ही आर्थिक विकास आएगा। उन्नीस सौ चौरानबे में विश्व बैंक ने क्या कहा कि क्षमताओं का विकास। देखिए आजकल ये वर्ड बहुत पॉपुलर है, ये उन्नीस सौ चौरानबे में विश्व बैंक की रिपोर्ट के बाद पॉपुलर हुआ है। आजकल आप पढ़ते होंगे, लोग कहते हैं अरे we are working on capacity building. आजकल बड़ी कंपनियां लिंक्डइन पे ऐसा लिखती है ना, we are working on capacity building. ये पॉपुलर शब्द नहीं था, उन्नीस सौ चौरानवे में विश्व बैंक की रिपोर्ट के बाद पॉपुलर हुआ है कि कैपेसिटी बिल्डिंग, क्षमता का विकास।
कि आपके अंदर क्षमता होनी चाहिए, आप, आपके अंदर कुछ करने की क्षमता होनी चाहिए। आपके अंदर बिजनेस करने की क्षमता हो सकती है, पढ़ने की क्षमता हो सकती है, एग्जाम क्रैक करने की क्षमता हो सकती है, लेकिन आप जो हैं मनुष्य की इस प्रकार की ट्रेनिंग, इस प्रकार का प्रशिक्षण हमें उसे देना पड़ेगा। याद रखिए, ये एचडीआई की शिक्षा से थोड़ा अलग की बात कर रहे हैं अब हम। एचडीआई की शिक्षा क्या कहती है? कितने साल स्कूल में गुजारे, बस। यहां पे हम कहते हैं कि केवल शिक्षा नहीं, क्षमताओं का विकास होना चाहिए, कैपेसिटी बिल्डिंग बहुत जरूरी है। तो सभी के अंदर आपको क्षमताओं का विकास करना ही पड़ेगा, कैपेसिटी बिल्डिंग आपको लोगों के अंदर करनी पड़ेगी कि आप, आप जो भी काम करना चाहें आप वो कर पाएं। अगर आपके अंदर क्षमताएं होंगी, देखिए सारी चीजें जुड़ी हुई हैं, आपके अंदर अगर क्षमताएं होंगी तो इन क्षमताओं से आपके पास चयन के अवसर बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे? अगर आपके पास क्षमता है कि आप बहुत सारे एग्जाम क्रैक कर सकते हो तो आपके पास चयन के अवसर ज्यादा हैं, ठीक है। तो विकास का वास्तविक अर्थ जो उन्नीस सौ चौरानवे की वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट, अ, में के बाद आया, उसमें हम यही कह सकते हैं कि चयन जो है आपके पास, यानी कि आपके अंदर क्षमताओं का विकास जो है वो जिस भी माध्यम से हो पाए उससे ही आप विकास की दिशा में शायद बेहतर तरीके से अग्रसर होंगे। अगर हम प्रोफेसर अमर्त्य सेन का भी नाम लें तो प्रोफेसर अमर्त्य सेन का भी विकास को लेके जो उनकी अवधारणा है, विकास को लेके उनकी अवधारणा लगभग यही है कि विकास मतलब क्षमताओं का विकास, सोचने की क्षमता का विकास, कि आप जब तक, मैंने कहा था ना नवाचार होना चाहिए, इनोवेशन होना चाहिए, आप में सोचने की क्षमता का विकास होना चाहिए। और निश्चित तौर पे सब में सारी क्षमताएं नहीं हो सकती, आप में से सभी लोग आईएएस नहीं बनेंगे, कुछ लोग नहीं बनेंगे, पर वो लोग शायद जीवन में कुछ और बहुत अच्छा करेंगे, है ना। तो अब आप में क्षमताओं का विकास जो है वो अलग-अलग तरह से किया जा सकता है। तो अलग-अलग क्षमताएं जो है, तो व्यक्ति को यह चयन का अधिकार होना चाहिए कि मैं क्या-क्या करना चाहता हूं, क्या-क्या कर सकता हूं, उसमें वो क्षमताओं का विकास उन, उस क्षेत्र में क्या-क्या चीजें की जा सकती हैं, उनको करने की क्षमताओं का विकास व्यक्ति में होना चाहिए। ये एक परिभाषा की एक अनेकों अवधारणाएं हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। खुशी क्या है यार, ये और एक अब नया सवाल आया। अब एक तो हो गया आर्थिक विकास, अब तक हमने माथापच्ची की बहुत देर तक कि आर्थिक विकास क्या है, ठीक है। आप में से कुछ लोगों को लग रहा होगा कि यार ये क्या बोरिंग भाग है, लेकिन ये बोरिंग भाग जो है, बोरिंग भाग एक्चुअली है नहीं, आ, लेकिन आगे जो अर्थव्यवस्था को हम जिस परिप्रेक्ष्य से, जिस पर्सपेक्टिव से पढ़ेंगे, उसमें ये सारी चीजें काम आएंगी, है ना। तो प्लीज किसी भी सब्जेक्ट को जब आप पढ़ते हैं तो उसका एक थ्योरेटिकल कोर होता है, उसकी थ्योरी होती है, एक अंदर की एक उसकी जड़ होती है, वो थोड़ी सी बोरिंग होती है। आप कोई भी विषय पढ़ें, आप मतलब मेरा जैसे जो विषय मैं मेरे को बहुत पसंद है, मैंने पढ़ा भी है उसको बहुत अच्छे से, वो समाजशास्त्र है, सोशियोलॉजी है।
तो सोशियोलॉजी को भी आप जब उसके कोर थिंकर पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि यार ये क्या बोरिंग चीजें हैं, लेकिन आप याद रखिएगा कि वो बोरिंग चीजों से ही वो जड़ है जिससे पूरा सुंदर पेड़ उगता है। तो ऐसे अर्थशास्त्र में ये सब कोर कॉन्सेप्ट है, यही से हमारे अर्थशास्त्र के ज्ञान का पेड़ उगेगा। तो अगर आपको एक आध क्लास में ऐसा लग भी रहा है कि यार ये तो क्या परिभाषाएं बनाए जा रहे हैं हम लोग, क्या बोर हो रहे हैं, तो चिंता मत कीजिए, ये इसको बर्दाश्त कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद अर्थशास्त्र जो है वो जब पूरी तरह से आपके ऊपर आना शुरू हो जाएगा तो फिर आपको ये सारी चीजें काम आएंगी। तो प्लीज इसको समझ लीजिए, इसको छोड़िएगा मत, ठीक है। चलिए, अब खुशी क्या चीज है यार? विकास तो हम समझ गए, खुशी मतलब प्रसन्नता। हर किसी को अलग-अलग तरह से खुशी मिलती है, अलग-अलग काम से खुशी मिलती है, अलग-अलग चीजों से खुशी मिलती है। कई लोगों को सफलता से खुशी मिलती है, कई लोगों को धन से खुशी मिलती है, कई लोगों को अपने परिवार और प्रियजनों के साथ रहने से खुशी मिलती है, अच्छे स्वास्थ्य से खुशी मिलती है। मैं जब अच्छा पढ़ा लेता हूं तो मुझे खुशी मिलती है। आप लोगों को शायद जब अच्छा कॉन्सेप्ट समझ में आता होगा तो आपको खुशी मिलती है, है ना। आपका शायद चयन हो जाएगा तो आपको खुशी मिलेगी। तो खुशी के निश्चित तौर पर भौतिक पहलू तो हैं कि पैसा होना चाहिए, स्वास्थ्य होना चाहिए वगैरह वगैरह, लेकिन गौ-, गैर भौतिक पहलू भी हैं कि नहीं है? खुशी के कुछ ना कुछ गैर भौतिक, भौतिक पहलू हैं कि नहीं, कि आपके अंदर मूल्य होने चाहिए। मूल्य मतलब वैल्यूज। हर व्यक्ति का एक वैल्यू सिस्टम होना चाहिए। वैल्यू सिस्टम समझते हो ना क्या होता है? वैल्यू सिस्टम मतलब कि जहां पर आप क्या करोगे और क्या नहीं करोगे, ये चीज आपके अंतर्मन से आ रही है। ये कोई कानून नहीं बता रहा है आपको, ये कोई कानून आपको नहीं बता रहा है, आपके अंतर्मन से ये चीजें आ रही हैं। ये आपका वैल्यू सिस्टम है, ठीक है। वैल्यू सिस्टम जो होता है, आपके मूल्य जो होते हैं, आपके जीवन में एक अनसेड, एक अनकहे कोड की तरह काम करते हैं। और अब समझ रहे हैं आप, जैसे अनसहा, अन, अनकहा कोड क्या होता है? अनकहा कोड ये होता है, मैं हमेशा एग्जांपल देता हूं कि जब जैसे मान लीजिए मैंने कोई ऑफलाइन कोचिंग में मैं पढ़ाता हूं, जहां मेरा एक क्लासरूम है, मेरे आगे 300 बच्चे बैठते हैं। अब मैंने जब कोचिंग का के रूल्स एंड रेगुलेशन दिए थे तो उसमें ये तो कहीं नहीं लिखा था कि कोई बच्चा बंदूक लेके नहीं आएगा क्लास में, ऐसा कोई रूल नहीं लिखा था। लेकिन तब भी सामान्यतया कुछ बच्चों के पास हो सकता है घर पे बंदूक हो, लेकिन उनको पता है, ये उनका एक, एक, एक तरह का जिसको कहते हैं अनसेड रूल है कि यार मैं पढ़ने जा रहा हूं, वहां पे गन का क्या काम है, है ना, तो मैं बंदूक नहीं लेके जाऊंगा। ये एक अनसेड रूल होता है। और मूल्य जो होते हैं वो आपके जीवन में इस प्रकार के अनसेड रूल्स को बनाते हैं। मूल्य क्या है कि यार शिक्षक का सम्मान हम लोग करते हैं सामान्यतया। अभी भी मुझे अगर मेरा कोई टीचर मिलता है, मेरे को, अ, मेरे कॉलेज के आईआईटी के जो प्रोफेसर मिल जाते हैं कहीं पर, एक आध दो री-, रियूनियन वगैरह में मिले, तो, अ, अब मैं ये शायद कह सकता हूं कि उनमें से कुछ लोगों से शायद मैं आर्थिक तौर पे ज्यादा सफल होऊंगा।
लेकिन तब भी क्योंकि वो मेरे शिक्षक, कम से कम स्कूल के जो मेरे शिक्षक थे उनसे तो मैं कह सकता हूं कि मैं आर्थिक तौर पर ज्यादा सफल हो गया हूं शायद जीवन में, लेकिन तब भी क्योंकि वो मेरे शिक्षक हैं, मैं उनके पैर छूता हूं, उनको नमस्कार करता हूं, उनसे बात करता हूं, उनसे मिलता हूं, उनका सम्मान करता हूं। ठीक है, तो ये क्या है, ये मूल्य है। तो हर आदमी का होता है, ये कोई बहुत, बहुत अनोखी बात नहीं है, सब में होते हैं। तो ये एक मूल्यों का होना, ये भी आपके जीवन में खुशी लेके आता है कि नहीं आता? मान लीजिए आपके जीवन में कोई वैल्यू सिस्टम है ही नहीं, तो आप क्या करोगे? आप मतलब आप जो है, आपका आचरण कैसा है उसको पकड़ने वाला, उसको सम, उसको संभालने वाली कोई चीज ही नहीं है। तो समाज में एक प्रकार की स्वच्छंदता फैल जाएगी। और इस स्वच्छंद समाज में क्या होगा, अगर आपको, आपको भी नुकसान हो सकता है। जैसे मतलब अगर मैं शिक्षक हूं, आप मेरे छात्र हैं, मैं चाहूंगा, मुझे खुशी मिलेगी कि अगर आप मेरा सम्मान करें। अगर मूल्य नहीं है, वैल्यू सिस्टम नहीं है, तो आप में से कोई मेरा सम्मान नहीं करेगा। तो निश्चित तौर पर मेरी खुशी कम होगी या नहीं होगी? होगी। ठीक है, ऐसे ही धर्म, धर्म से भी हम में से बहुत लोगों को बहुत शांति मिलती है। ये तो पता है ना, हम लोग मंदिर क्यों जाते हैं या मस्जिद क्यों जाते हैं, गुरुद्वारे क्यों जाते हैं, चर्च क्यों जाते हैं, जो भी हमारा धार्मिक स्थल है वहां हम क्यों जाते हैं। कोई हमको आर्थिक फायदा होता है क्या? नहीं होता। कोई हमको कुछ और फायदा होता है वहां से? नहीं होता। हम लोग मानसिक शांति के लिए जाते हैं। हमको लगता है कि एक, एक शक्ति है, एक सत्ता है जो दुनिया चला रही है, और दुनिया में जो होगा, हम कहते हैं ना भगवान देख लेगा यार, सब भगवान पे छोड़ दिया है। तो अब हमने मतलब एक तरह से हमने, हमने ये मान लिया कि अब हमारे हाथ में नहीं है, ऊपर वाला कुछ करेगा। तो अब जो है एक तरह से हमको मानसिक शांति की प्राप्ति होती है। संस्कृति एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है और आध्यात्म बहुत महत्वपूर्ण चीज है। यह आध्यात्म होना चाहिए था, ठीक है, आ होता है, बड़ा आ होता है आध्यात्म, ठीक है। संस्कृति और आध्यात्म भी महत्वपूर्ण है। आपकी संस्कृति है वो आपके जीवन में जो आपका आचरण है उसको लेके चलती है। वो संस्कृति भी आपको किसी ना किसी तरह से प्रसन्नता देती है। आप अपनी संस्कृति में, आप जैसे मान लीजिए कोई भारतीय संस्कृति में आप कोई, या किसी भी देश की संस्कृति में आप अपनी कला को देखते हैं, आप अपने नृत्य को देखते हैं, आप अपनी भाषाओं को देखते हैं, तो आपको खुशी मिलती है कि नहीं मिलती है? ऐसे ही अध्यात्म हो गया कि आप जो एक जो आपका सोल है, आपकी आत्मा जो है, उसको लेकर आपके जो विचार हैं, मतलब समझ रहे हैं, मानसिक शांति की बात कर रहा हूं। कुल मिला के सारी चीजें कहां आती हैं कि इन सबसे आपको मानसिक शांति की प्राप्ति होती है, और मानसिक शांति केवल पैसे से तो नहीं मिलती। अगर केवल पैसे से मानसिक शांति मिलती तो इतने सारे अमीर लोगों को मेंटल हेल्थ इश्यू नहीं होते। आजकल आप देखते होंगे जितने फिल्म स्टार्स हैं सब लगाते हैं कि भाई मेंटल हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं, है ना, मानसिक स्वास्थ्य लोगों का जो है प्रभावित हो रहा है। एक अब बहुत विवादित, बहुत, बहुत मतलब विवादित हो गया था तो मैं उस पर बात नहीं करना चाहता, लेकिन एक काफी सफल फिल्म अभिनेता ने कोविड लॉकडाउन के आसपास उसके बीच में आत्महत्या भी की थी, जिसको लेकर देश के मीडिया ने एक अजीब तरह का तमाशा किया था। लेकिन उसमें बहुत बड़ी चर्चा छूट गई क्योंकि अजीब तरह तरह का मीडिया ने कि इसने उसको मार दिया, हत्या हो गई, जो कि सब बकवास था। वो व्यक्ति बहुत वर्षों से मानसिक स्वास्थ्य की समस्याओं से जूझ रहा था। तो सोचिए, इतना सफल होने के बाद भी, इतना मशहूर एक्टर होने के बाद भी उसके पास निश्चित तौर पे काफी पैसे थे, निश्चित तौर पे वो व्यक्ति सफल था, सड़क पे जहां निकलता था लोगों की फोटो खींचने के लिए भीड़ लग जाती थी, तब भी उसको मानसिक स्वास्थ्य के इश्यूज थे, मतलब तब भी उसको ऐसी समस्याएं थी जो उसके मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करती थी। तो पैसे, समृद्धि, शोहरत से तो मानसिक स्वास्थ्य नहीं आता, शांति नहीं आती, यह स्पष्ट है। तो वो चीजें क्या हैं, ये क्या चीजें हैं जिनसे हम खुशी को नाप पाएं? तो इसको नापने का पहला एक जो सीरियस, जो गंभीर प्रयास था, वो किया एक छोटे से पहाड़ी देश भूटान ने। हमारे पड़ोस में जो हमारा एक पड़ोसी देश है भूटान, उसने सबसे पहले यह प्रयास किया कि हम इसको, इस खुशी को परिभाषित करने की कोशिश करेंगे। और खुशी को परिभाषित करने का भूटान ने यह जो प्रयास किया, यह अपने आप में अभूतपूर्व है। तो भूटान ने क्या किया, एक इंडेक्स ही बना दिया। जैसे हम क्या कहते हैं, एचडीआई है ना, human Development Index, मानव विकास सूचकांक। भूटान ने कहा कि हम एक सकल राष्ट्रीय प्रसन्नता को नापेंगे, हमारी Gross National Happiness क्या है, what is our GNH, gross national happiness, हमारी सकल, जैसे हम सकल घरेलू उत्पाद नापते हैं, सकल राष्ट्रीय उत्पाद नापते हैं, भूटान ने कहा आप लोग केवल उत्पाद नाप रहे हो, हम खुशी नापेंगे कि हमारे यहां सकल राष्ट्रीय खुशी, सकल राष्ट्रीय प्रसन्नता कितनी है। तो 70 के दशक से ही भूटान ने कहा कि यूएनडीपी का जो विचार है, यूएनडीपी का विचार क्या था, एचडीआई, जो अब तक हम पढ़ते आए थे, मानव विकास सूचकांक। भूटान ने कहा यार ये हमारे लिए सूटेबल नहीं है। याद है पहली बात हमने क्या, कल हमने क्या सीखी थी कल की क्लास में, कि शायद इसमें एक पश्चिमी बायस है कि जो चीजें पश्चिमी देशों में ज्यादा हैं उनको ज्यादा एक वरीयता, उनको ज्यादा हमने वेटेज दिया है। तो भूटान ने कहा हमें नहीं करना ये, ये जो आपका सिस्टम है ये हमको नहीं मानना, ये हम नहीं मानते इसको। इसको उन्होंने नकार दिया कि एचडीआई हमारे लिए यूजलेस है, हमें इसको यूज नहीं करना, हम अपना कुछ और बनाएंगे। उसने अपनी एक नई अवधारणा बनाई, Gross National Happiness, यानी कि सकल राष्ट्रीय प्रसन्नता, जीएनएच, ठीक है। और 1972 से भूटान इसी सूचकांक का पालन करता आ रहा है। भूटान कह रहा है हम तो अपने देश को ऐसे नापेंगे, और उन्होंने वो ये क्लेम नहीं करते कि हम दुनिया के नंबर वन देश हैं। भूटान ने कभी ये नहीं कहा कि वो दुनिया के नंबर वन देश हैं। इसमें भूटान कहता है कि हम नापेंगे ऐसे, हम ये चीजें चाहते हैं अपने देश में, हमारा लक्ष्य जो है अपने देश के लिए, अपने समाज के लिए, वो इस तरह के समाज का निर्माण है जहां पर ये चीजें हों, ना कि जहां पर एचडीआई बहुत ज्यादा हो, वो हमें नहीं चाहिए। तो अब यार जीएनएच में होता क्या क्या है, एक बार इसको देख लेते हैं। जीएनएच में है उच्च वास्तविक प्रति व्यक्ति आय। सबसे पहले आपकी प्रति व्यक्ति आय जो है वो ज्यादा हो, आपकी एक्चुअल प्रति व्यक्ति आय जो है ये ज्यादा हो। ये भूटान भी कहता है कि पैसे होने चाहिए, कि मतलब अच्छे होने चाहिए। बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात जो भूटान कहता है वो है सुशासन।
गुड गवर्नेंस, कि आपके यहाँ सरकार अच्छी हो, आपके यहाँ गवर्नेंस अच्छी हो। सरकार अच्छी होने का मतलब यह नहीं कि हाँ ये वाले प्रधानमंत्री हमको बड़े पसंद है, आपके यहाँ जो जो रोजमर्रा की गवर्नेंस है वो अच्छी होनी चाहिए। आपके यहाँ सड़कें अच्छी होनी चाहिए, पेयजल आना चाहिए, बिजली आनी चाहिए आपके यहाँ, मतलब जो आपकी, आपको एक नागरिक को सरकार से जो रोजमर्रा की सुविधाएं चाहिए होती हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये सब ढंग का मिलना चाहिए। तो इसको कहते हैं सुशासन, ठीक है। पर्यावरण संरक्षण, एचडीआई में हमने कहीं पर भी पर्यावरण की बात की थी? नहीं की थी। और अभी आज के जमाने में आप पर्यावरण को कैसे इग्नोर कर सकते हो यार? आप में से ज्यादातर लोग उत्तर भारत में रहते होंगे क्योंकि मैं हिंदी में बोल रहा हूं। आपको पता है दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्रों का सर्दी आते आते क्या हाल हो जाता है। तो पर्यावरण संरक्षण एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। और संस्कृति का संवर्धन, कि हम लोग केवल, मतलब समझिए कि मानव जो है वो केवल रोबोट नहीं है जो आया है दुनिया में पैसा कमाएगा, दस काम करेगा और चला जाएगा, ऐसा नहीं है। अपनी संस्कृति को भी बचा कर रखना है, अप-, अपनी संस्कृति को भी एनकरेज करना है, आगे बढ़ाना है। तो संस्कृति संवर्धन जो है, यानी कि नैतिक मूल्य, और इसमें अध्यात्म भी शामिल है, तो अपनी संस्कृति को आगे बढ़ाना है, संस्कृति को बचा कर रखना है, आगे ना भी बढ़ाएं तो बचा कर रखना है, उसे खत्म नहीं होने देना है। तो ये जो संकेतक थे ये भूटान ने दिए, और भूटान ने कहा कि भाई हम अपने देश की Gross National Happiness इसके आधार पर नापेंगे, ये एचडीआई वगैरह में हम इंटरेस्टेड ही नहीं है, हम नहीं, हम मानते ही नहीं इसको, हमारा कोई खास रुचि इसमें नहीं है। तो भूटान जो है वो इस प्रकार से अपनी सकल राष्ट्रीय प्रसन्नता को नापता है, ठीक है। अब जैसे आपने देखा, अब एक बार दोनों को कंपेयर कर लें, सकल राष्ट्रीय, अ, एचडीआई को और सकल राष्ट्रीय प्रसन्नता को, अ, जो हमारा, अ, जीएनएच है, Gross National Happiness, इन दोनों को एक बार कंपेयर कर लेते हैं, तुलना कर लेते हैं इन दोनों की एक बार। तो प्रति व्यक्ति आय तो दोनों में आती है, एचडीआई में भी जीवन स्तर क्या था, प्रति व्यक्ति आय थी, अब तक तो याद हो गया होगा यार आपको, इतनी बार बता चुका हूं पिछले दो, दो क्लास से। तो प्रति व्यक्ति आय का समावेशन तो एचडीआई में भी है, तो एक फैक्टर कॉमन हो गया, आय जो है वो दोनों में है। यहां पे हम लिख देते हैं एचडीआई और यहां पर लिख देते हैं जीएनएच, Gross National Happiness. तो आय जो है वो दोनों में है, आय की बात दोनों करते हैं, कोई समस्या नहीं है, तो हमको पता ही है। सुशासन पर एचडीआई शांत है, तो जहां पर गुड गवर्नेंस हम कहते हैं सुशासन, ये जीएनएच में तो है, एचडीआई में इसके बारे में कोई बात नहीं की गई, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि, क्योंकि देखिए एचडीआई जो है वो यूएन डेवलपमेंट प्रोग्राम का है, तो यूएन और उससे जुड़े हुए जो संस्थान हैं, ऐसा नहीं कि उन्होंने सुशासन पर कुछ काम नहीं किया। जैसे विश्व बैंक की रिपोर्ट के बाद 1995 में विश्व बैंक की एक रिपोर्ट आई थी। देखिए दुनिया में अनेकों कॉन्सेप्ट्स को आगे बढ़ाने में वर्ल्ड बैंक का, विश्व बैंक का एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है। कैपेसिटी बिल्डिंग आपको मैंने बताया था, वर्ल्ड बैंक ने फैशनेबल बनाया। ऐसे ही सुशासन भी वर्ल्ड बैंक ने, विश्व बैंक ने 1995 की अपने एक रिपोर्ट में अपने सदस्य देशों को कहा कि आप सभी अपने देशों में सुशासन लाने के लिए काम कीजिए।
और उसके बाद दुनिया भर के देशों में सुशासन की तरफ काम होना शुरू हो गया। तो एचडीआई में सुशासन भले ही नहीं है, लेकिन वर्ल्ड बैंक, जिसको मैंने यहां डब्ल्यू बी लिखा है, वेस्ट बंगाल नहीं है ये, डब्ल्यू बी लिखा है, विश्व बैंक की रिपोर्ट के बाद सुशासन को जनरली सारे देशों ने सीरियसली लेना शुरू किया कि भाई सुशासन की दिशा में हमको काम करना है। पर्यावरण की बात करें अगर, पर्यावरण पर भी सेम बात है कि एचडीआई तो कुछ नहीं बोलता, पर्यावरण पर भी जीएनएच कहता है एचडीआई कुछ नहीं बोलता, लेकिन हमको पता है कि यूएन ने पर्यावरण पर कितना ज्यादा काम करने की कोशिश की है। तो यूएन ने पर्यावरण पर यहां तक कि अलग से स्पेशल सत्र भी बुलाया। 1990 का जो यूएन का सत्र था वो एक तरह से पर्यावरण जो है उस पर ही आधारित था। तो ये भले ही एचडीआई में सीधे सीधे इंक्लूड ना किया गया हो, सीधे सीधे ना जोड़ा गया हो, लेकिन जो अन्य संस्थान है वो इनकी प्रमुखता पर हमेशा बल देते आए हैं। ठीक है, जो एक अंतर रह जाता है जिस पर ये एचडीआई और यूएन सबने मिलकर, यानी कि मानव विकास सूचकांक और संयुक्त राष्ट्र ने मिलकर कुछ भी नहीं किया आज तक, वो है नैतिक और आध्यात्म। कि नैतिक जो फैक्टर हैं, मोरल फैक्टर और आध्यात्मिक जो चीजें हैं, इन पर ना तो यूएन ने कुछ वादा किया, एचडीआई तो इनकी बात ही नहीं करता, और जीएनएच जो है आपका Gross National Happiness जो है वो नैतिकता को एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा मानता है। ठीक है, तो ये आपको स्पष्ट हुआ। तो ये एक छोटा सा कंपैरिजन है इन दोनों का, जिसको समझना आपके लिए आवश्यक है। अनेकों चीजें ऐसी हैं जो एचडीआई में नहीं लिखी हुई हैं, लेकिन जो यूएन के अलग संस्थान है या फिर वैश्विक संस्थान है वो उन पर जोर दे चुके हैं और उन पर उनको किस तरह से आगे लेकर जाना है उसको, उसकी तरफ वो बल दे चुके हैं। ठीक है, नैतिक जो और आध्यात्मिक जो चीजें हैं उन पर निश्चित तौर पर यूएन की संस्थानों ने कुछ नहीं किया। ठीक है, अब सकल राष्ट्रीय प्रसन्नता के प्रभाव एक बार देख लेते हैं। बहुत ही करीब करीब सेम चीजें हैं, जल्दी से पढ़ लेते हैं। Ramesh Singh में लिखा है तो हमको एक बार करना है ये। पश्चिमी विकास की अवधारणाएं जो हैं वो विज्ञान और भौतिकता पर आधारित हैं, इसको तो एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। पश्चिम ने विकास किसे माना कि विज्ञान की तरफ से आगे बढ़ेंगे, भौतिकता की तरफ आगे बढ़ेंगे, ये विकास है, ये पश्चिम की अवधारणा है। ठीक है, किसी भी प्रकार से आध्यात्मिक विश्वास को अंधविश्वास और रूढ़िवाद का दर्जा दिया गया। देखिए इस बात को भी समझिए, अब यह स्थिति बदली है, लेकिन अक्सर ऐसा होता आया था कि आ, मैं किसी भी तरह से अंधविश्वास का समर्थन नहीं करता, मैं किसी भी तरह से यह नहीं कहता कि आपको बहुत अंधविश्वासी होना चाहिए और आपको भगवान पर सब कुछ छोड़ देना चाहिए या आपको बहुत ज़्यादा भगवान पर विश्वास करना चाहिए। मेरे अपने व्यक्तिगत जो विचार हैं वो मैं आपको नहीं बताऊंगा भगवान को लेकर या फिर आध्यात्म को लेकर, लेकिन तब भी मैं किसी भी तरह से अंधविश्वास का या रूढ़िवाद का समर्थन नहीं करता। लेकिन मैं ये भी मानता हूं कि सिर्फ विज्ञान को ही सत्य मानना भी ठीक नहीं है।
क्योंकि विज्ञान एक तरह की रियलिटी है, विज्ञान एक तरह की वास्तविकता है। लेकिन विज्ञान के इतर भी अगर आप मानसिक शांति के लिए मंदिर जाते हैं तो उसमें कोई बुराई नहीं है। अगर आपको मानसिक शांति मिलती है, मैं आपको एक उदाहरण देता हूं कि एक मेरा मित्र था, बहुत साल पहले की बात है, मैं नाम नहीं बताऊंगा ऑब्वियसली। एक मेरा मित्र था और एक अचानक से उसके पिता का देहांत हो गया। वो मतलब हमारे हमारे साथ का ही था, तो हमसे कुछ साल छोटा ही था। अचानक से उसके पिता की एक दिन मृत्यु हो गई। वो भारत में भी नहीं था, वो तुरंत भारत आया और उसने अपने पिता की जो भी उसका क्रियाक्रम होता है वो उसने किया। और वो मतलब मुझे पता था कि वो इस तरह की पुस्तकें नहीं पढ़ता था, लेकिन फिर मैंने देखा कि एक आध महीने बाद वो इस प्रकार के कि मृत्यु के बाद क्या होता है, आत्मा आत्माएं कहाँ जाती हैं, क्या करती हैं वगैरह, इस तरह की बड़ी सारी पुस्तकें पढ़ने लगा। तो मैंने एक दिन उससे पूछा भी कि भाई तुम मानते हो क्या ये सब चीजें? तो उसने मुझे ये बोला कि मुझे नहीं पता कि मैं मानता हूं कि नहीं मानता। उसने बोला लेकिन जब मैं ये पढ़ता हूं तो मुझे मानसिक शांति मिलती है कि मेरे पिता जो अब शायद नहीं रहे वो अब कहां हैं और क्या कर रहे हैं, उनकी आत्मा के साथ क्या हो रहा है। मैं जब ये पढ़ता हूं तो मुझे मानसिक शांति मिलती है। मेरे विचार में इसमें कोई बुराई नहीं है, मैं उसको अंधविश्वास मैं उसको अंधविश्वासी नहीं कह सकता। अगर आपको मानसिक शांति मिल रही है उस चीज से तो आपको वो करना चाहिए, उसमें कोई समस्या नहीं है। लेकिन होता क्या है कि जो एकदम एकदम पूरा जो एक जो महावैज्ञानिक सोच है वो क्या कहती है कि ये सारी चीजें अंधविश्वास और रूढ़िवाद हैं। अब जैसे मैं आपको उदाहरण देता हूं, मैं अभी कुछ दिनों पहले एक फिल्म देख रहा था, अमिताभ बच्चन की एक फिल्म आई है, नेटफ्लिक्स पे है आजकल, आप बहुत बेकार है, टाइम मत खराब करना, गुड बाय फिल्म का नाम है। तो गुड बाय फिल्म में क्या दिखाया है कि अमिताभ बच्चन की पत्नी है नीना गुप्ता जी, उनकी मृत्यु हो गई है और बच्चे जैसे होता है भाई, बच्चे विदेशों में रहते हैं, अलग अलग जगह रहते हैं, तो उनकी बेटी, आ, मैं नाम भूल गया उस अभिनेत्री का, जो पुष्पा जो फिल्म आई थी उसमें थी अभिनेत्री रश्मिका, रश्मिका। तो ये अभिनेत्री जो है ये अमिताभ बच्चन साहब की बेटी बनी है, ये आती हैं और अब माँ का अंतिम संस्कार की तैयारी की जा रही है और अर्थी रखी गई है और वो बेटी अचानक से आके सब पर चिल्लाने लगती है, ये आप क्या कर रहे हो? वो कहते हैं सर उत्तर की तरफ रखो, क्यों रखें, ये सब अंधविश्वास है, ये सब अंधविश्वास है, आप लोग तो पढ़े लिखे लोग हो। अब उनका जो ये आचरण था ये मेरे को बड़ा अजीब लगा, मेरे को बड़ा अजीब लगा, क्योंकि अगर ये अगर एक किसी मृत व्यक्ति का क्रियाकर्म ठीक तरीके से करने पर अगर बाकी लोगों को मानसिक शांति मिल रही है तो उसमें कोई बुराई नहीं है। आप इस डाउट में क्यों रहना चाहते हो कि यार मैंने ये चीज गलत कर दी तो क्या पता मानसिक शांति ना मिले, ठीक है। तो ये अब इसमें क्या है, तो मैं आपको समझाना ही चाह रहा हूं कि जो वैज्ञानिक सोच है उसने एक ऐसा माहौल बना दिया कि जो भी वैज्ञानिक सोच से इतर कुछ भी हो रहा है, उससे अलग कुछ भी हो रहा है, सारा का सारा अंधविश्वास और रूढ़िवाद है, जो कि गलत है, है ना, जो कि सही बात नहीं है।
तो पूरा विश्व, लेकिन अब हुआ क्या, जैसे मैंने बताया कि अब दुनिया के लोग भारत आते हैं या अन्य देशों में भी जाते हैं, वहां की संस्कृतियों को समझने के लिए, उसको अपने अंदर इंक्लूड करने के लिए, उसका समावेशन करने के लिए लोग अब जाते हैं, उसको समझने के लिए कि ये इनकी संस्कृति है, इसमें इसमें इसको सही गलत नहीं नाप सकते, ठीक है। तो पूरा विश्व अब गैर आर्थिक अवधारणाओं को भी अपने अंदर समावेशित कर रहा है और यहां तक कि विज्ञान में भी अब परंपराओं के अनुकूल अध्ययन किया जा रहा है। विज्ञान को भी अब ये सिखाया जा रहा है, विज्ञान भी अब थोड़ा सा एक तरह से स्वीकार स्वीकार करने लगा है कि हाँ ठीक है, ये आपकी परंपराएं हैं, इनका भले ही कोई वैज्ञानिक आधार ना हो, लेकिन तब भी इनको हम गलत नहीं कहेंगे, ठीक है, क्योंकि ये आपकी परंपराएं हैं, ये आपका कल्चर है, आपकी संस्कृति है। और आधुनिकता अब केवल भौतिक नहीं है। एक जमाना था जब आपने आपने इस चीज को देखा भी होगा कि देखिए किसी भी समय का पर समय कैसे बदलता है उसका सबसे बड़ा परिचायक सिनेमा होता है। आप पहले देखिएगा कि पुरानी फिल्मों में अमीर लोग कैसे दिखाए जाते थे, याद कीजिए एक बार, है ना। मैं हमेशा आपको मैं फिल्मों के आपको बहुत एग्जाम्पल दूंगा क्योंकि फिल्में मेरे ख्याल से समाज का सबसे बड़ा आईना होती हैं। पहले अमीर लोग कैसे दिखाए जाते थे? पहले अमीर लोग दिखाए जाते थे कि ये बैठे हुए हैं क्लब में, महंगी शराब पी रहे हैं, महंगे कपड़े पहन रहे हैं, महंगी सिगार पी रहे हैं, महंगी गाड़ियां चला रहे हैं, बड़े बड़े बंगले में रह रहे हैं, बस ऐसे ही दिखाए जाते थे। अब वर्तमान की फिल्मों में अमीर लोग कैसे दिखाए जाते हैं? अमीर लोग जा रहे हैं यात्रा करने के लिए दूसरे देशों में, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, वहां पे अपनी दोस्तियों को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं। वैज्ञानिक नहीं है, भौतिक नहीं है, गैर भौतिक है। जिंदगी ना मिलेगी दोबारा में पूरी फिल्म में सब लोग अमीर थे, क्या जरूरत थी उनको उस यात्रा पे जाने की, इतना कष्ट सहने की, इतना कुछ करने की? क्योंकि एक गैर भौतिक भी आयाम होता है सफलता का, खुशी का, ठीक है, जो वो प्राप्त करना चाहते थे। तो इस तरह से अब आधुनिकता जो है अब केवल भौतिक नहीं रह गई है, उसमें गैर भौतिक चीजों का भी समावेशन जो है बार-बार किया जा रहा है, ठीक है। चलिए आज का लेक्चर अब काफी लंबा हो गया है, तो एक दो चीजें इसमें बची हैं, इसको हम कल करेंगे क्योंकि ऐसा भी मैं नहीं चाहता कि बहुत ज्यादा हम आपको बर्डन कर दें। तो इस, इस बचे हुए भाग को हम कल करने का प्रयास करेंगे। अपनी कई सारी चीजें अभी बच गई हैं, तो कल आपको कई सारी चीजें बताएंगे इसमें। तो आज का बहुत ही बहुत ही आसान प्रश्न है। आज का प्रश्न मैं आपको दे देता हूं। आज का प्रश्न यह है कि खुशहाली का मापन मानव विकास सूचकांक से काफी हद तक जुड़ा हुआ है, विश्लेषण करें। समझे आप, जो टेबल मैं बना रहा था इस लेक्चर में बैठ के, वो जो मैं बना रहा था कहां टिक है कहां क्रॉस है, वही आपका आज का सवाल है। देखिए ये सारी चीजें क्या होती हैं, महीन चीजें होती हैं। अक्सर आप देखेंगे कि बच्चे ये मानते हैं कि एकदम दोनों अलग चीजें हैं। खुशहाली, ये अक्सर अब बच्चे लिख के आते हैं आंसर्स में। ये क्वेश्चन मैं इसलिए बनाता हूं कि मैंने लोगों के आंसर चेक किए हैं और मैंने देखा है कि लोग उसमें ऐसा लिख के आते हैं कि Gross National Happiness मानव विकास सूचकांक का विरोधी है।
उसका विपरीत है। ये गलत है, ये आपको नहीं लिखना है, ये उस पर सुधार है, उससे थोड़ा अलग है, लेकिन काफी चीजें तो कॉमन भी हैं। तो आपको यह बताना है कि किस तरह से खुशहाली का मापन मानव विकास सूचकांक से काफी हद तक जुड़ा हुआ है, इसमें कॉमन चीजें क्या हैं, ये आपसे यहां पर पूछी गई हैं, ये आपको बतानी है। ये आपका उत्तर है। कमेंट सेक्शन में कृपया अपने उत्तर को बुलेट पॉइंट्स में लिखकर आप समझाएं, ये बहुत आवश्यक है। इसको आप कि आप बुलेट पॉइंट लिखते रहें ताकि मेरे को समझ में आए कि आप जो है ठीक प्रकार से इसको अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। इस क्लास की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप, ग्रुप का लिंक है T dot me slash Atul learning, A T U L L E A R N I N G, Atul learning, या फिर आप atuljain UPSC गाइडेंस इसको टेलीग्राम पर सर्च भी कर सकते हैं। atuljain UPSC गाइडेंस, इसको आप सर्च करके भी प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है, मैं एक लिंक जो क्लिकेबल लिंक जो है जिस पर आप क्लिक कर सकते हैं, ऐसा लिंक मैं आज के लेक्चर के जो कमेंट सेक्शन होगा यूट्यूब पर उसमें डाल दूंगा। इस ग्रुप को ज्वाइन करें, इसकी पीडीएफ आपको वहां मिल जाएगी। अनेकों अन्य चीजें जो हैं वो भी आपको वहां मिलती रहेंगी। शाम को चार बजे आना ना भूलिएगा, हम डिस्कस करेंगे द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के आज के संपादकीय। मेरे साथ जुड़ने का, मेरे साथ सीखने का आपको बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.